दोस्तों, scooters में किक जैम होना काफ़ी ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है और आज मेरे scooter में भी यही प्रॉब्लम आई है। जब भी मैं इसका किक अप्लाई करता हूँ तो इसकी किक जो है वो रिटर्न बैक नहीं आती है और अपनी पोजीशन पे स्टक हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि कैसे हम इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। तो यदि आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर से इस वीडियो को लास्ट तक का देखिएगा।
तो प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको इस साइड पैनल रिमूव करना है। तो मैं इसको सिंपली रिमूव कर लूँगा। मैंने बहुत सारी वीडियोज़ में ऑलरेडी बताया है कि कैसे रिमूव कर सकते हैं। Then आपको एक क्लच कवर रिमूव करना होगा। तो इसको रिमूव करने के लिए यहाँ पर 8 मिलीमीटर के बोल्ट्स लगे रहते हैं, तो सारे बोल्ट को आपको रिमूव करना होगा। तो वन बाय वन करके इनको रिमूव कर लेते हैं। वन बोल्ट यहाँ अंदर लगा रहता है तो इसको भी हम रिमूव कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से ये बोल्ट रिमूव हो जाएगा हमारा। ना यहाँ पर एक क्लैंप लगा रहता है होज को कनेक्ट करने के लिए, तो इस क्लैंप को भी आपको लूज़ कर लेना है, अदरवाइज आपका जो क्लच कवर है वो बाहर नहीं आएगा, अपनी पोजीशन पे स्टक रहेगा। तो इसको भी निकालना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। Then आपको इस तरीके से जो क्लच कवर है उसको बाहर की ओर पुल करना है, तो ईजिली बाहर आ जाएगा। और फिर इस होज को जो है इस क्लच कवर से सेपरेट कर लेना है। तो इस तरीके से हमारा जो क्लच कवर है वो बाहर आ जाएगा। ना यहाँ पर हमारे किक रैचेट है और ये फ्रिक्शन स्प्रिंग है। तो सबसे पहले हमको जो है इस तरीके से किक को प्रेस करना है और जो हमारा यहाँ पर जो किक रैचेट है उस तरीके से बाहर आ जाएगा। और सिंपली इसको आपको पुल करना है थोड़ा सा और आपका जो किक रैचेट है वो बाहर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो लुब्रिकेशन है वो बिल्कुल भी नहीं है, काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गया है। तो इसी वजह से हमारा किक जो है जैम हो गया था। तो यहाँ पर भी हम थोड़ा सा क्लीन करेंगे। तो इसको क्लीन करने के बाद फिर से वापस असेंबल करेंगे। फर्स्ट जो है मैं यहाँ पर थोड़ा सा डीजल लूँगा और then इसको क्लीन कर लूँगा। आप चाहें तो पेट्रोल का भी यूज कर सकते हैं, बट मेरे पास डीजल है और डीजल की एक प्रॉपर्टी होती है कि ये थोड़ा बहुत सेल्फ लुब्रिकेटिंग भी रहता है। तो क्लीन करने के बाद थोड़ा सा लुब्रिकेशन की फिल्म बनी रहती है, तो इसका एडवांटेज है। तो इस तरीके से मैंने क्लीन कर लिया हमारा। ना यहाँ पर थोड़ा सा मैं लूब अप्लाई करूँगा और लूब अप्लाई करने से पहले इसको आपको क्लीन कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी क्लीन कर लिया है। तो काफ़ी माइन्यूट सा मैं यहाँ पर लुब्रिकेशन अप्लाई कर रहा हूँ।
देन जो स्पिंडल है और जो ड्रिवन गियर है यहाँ पर, उसको भी आपको प्रॉपरली जो है लूप कर लेना है। यहाँ पर आप मल्टीपर्पज़ ग्रीस का यूज़ करिए, किसी और टाइप के ग्रीस का यूज़ मत करिए, अदरवाइज़ आपकी किक जो है वो फिर से जैम हो जाएगी, क्योंकि जो यहाँ पर मल्टीपर्पज़ ग्रीस की विस्कोसिटी है वो थोड़ा कम रहती है, तो इस वजह से आपको यहाँ पर मल्टीपर्पज़ ग्रीस ही अप्लाई करना है। तो प्रॉपरली जो है इस ग्रीस को स्प्रेड कर लेना है इस ड्रिवन गियर के ऊपर, और इस स्पिंडल पे भी आपको ग्रीस प्रॉपरली अप्लाई कर लेना है। तो इस तरीके से ग्रीस प्रॉपरली अप्लाई हो गया है। ज़्यादा ग्रीस आपको अप्लाई नहीं करना है, अदरवाइज़ ये डस्ट और डर्ट को अट्रैक्ट करता है। ना इसको आपको वापस से इंस्टॉल करना है। सबसे पहले जो ये यहाँ पर फ्रिक्शन स्प्रिंग रहती है उसको उसकी पोजीशन पे जाके बैठा लेना है। देन आपको किक को थोड़ा सा प्रेस करना है ऊपर की ओर, और आपका जो ये गियर है वो अपनी पोजीशन पे जाके बैठ जाएगा। और इस तरीके से किक को दबा के इसे चेक कर लीजिए कि ये जो फॉरवर्ड है, किक रैचेट फॉरवर्ड की तरफ मूवमेंट होना चाहिए। तो यहाँ पर प्रॉपरली लग गया है। ना मैं यहाँ पर थोड़ा सा एनाबॉन्ड लूँगा और इसको यहाँ पर जो हमारी क्लच कवर की सरफेस है उस पर लगा लूँगा, जिससे कि इसमें वाटर एंटर नहीं करेगा। ना सिंपली जो क्लच कवर हमने रिमूव किया था इसको प्रॉपरली लगा लूँगा। प्रॉपरली आपको लगा लेना है, डाउल टू डाउल मैच करा के देन जो है इसको प्रेस करना है। तो कुछ इस तरीके से लग जाएगा। ना जितने भी आपने 8 मिलीमीटर के बोल्ट्स रिमूव किए थे उनको वापस से लगा लेना है। यहाँ पर जो प्लास्टिक का क्लच कवर होता है उसको भी लगा लेना है, और इसके भी आपको सारे जो बोल्ट्स हैं 8 मिलीमीटर के उन्हें टाइट कर लेना है। ना मैंने सारे बोल्ट्स जो हैं टाइट कर लिए हैं, और एक चीज़ यहाँ पर क्लैम्प भी टाइट कर लिया है। ना मैं यहाँ पर टेस्ट करके दिखाता हूँ आपको कि हमारी किक जो है कितनी ज़्यादा स्मूथ हो गई है। काफ़ी अच्छे प्रकार से रिटर्न रिटर्न हो रही है। तो इसका मतलब है हमारी प्रॉब्लम जो है रिजॉल्व हो चुकी है। तो इस तरीके से आप भी अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। Thank you.